तो इस वीडियो में हम बात करेंगे IGNOU की तरफ से सात अपडेट जारी किए गए हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आज मैं आपको इसी के बारे में डिटेल में बताने वाला हूं। तो वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले कोचीन रीजनल सेंटर की तरफ से आपको बताया गया है कि जून दो हज़ार चौबीस एग्जाम के लिए जो आपका असाइनमेंट है, असाइनमेंट का सॉफ्ट कॉपी आपको ऑनलाइन सबमिट करना होगा। और ये जो लिंक है वो आपको कहां पर मिलेगा, तो वो आपको इस वाले पेज पर मिलेगा। इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है और यहां पर आने के बाद आपको सभी रीजनल सेंटर का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। साथ ही में नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको कोचिन रीजनल सेंटर के लिए जो लिंक आया है यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। अगर क्लिक नहीं होता है तो इसको आप एक न्यू टैब में या फिर एक न्यू ग्रुप में ओपन करेंगे, ओपन हो जाएगा। तो जो भी कोचिन रीजनल सेंटर के स्टूडेंट है उन्हें इस लिंक के माध्यम से यानी कि गूगल फॉर्म के माध्यम से असाइनमेंट ऑनलाइन सबमिट करना होगा। और जो पीडीएफ फाइल उसका नाम आप कैसे रखेंगे, पहले आपका इनरोलमेंट नंबर और फिर डैश और उसके बाद सब्जेक्ट कोड रहेगा। तो आपके पास जितने भी असाइनमेंट है यहाँ पर आपको वन बाय वन अपलोड करना होगा। जैसे कि अगर आपके पास आठ असाइनमेंट है तो आपको आठ बार ये गूगल फॉर्म फिलअप करना होगा। बाकी गूगल फॉर्म को आप किस तरीके से फिलअप कर सकते हैं बिना कोई गलती किए, तो उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसका लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और जो आपका पीडीएफ है उसका साइज जो है सौ एमबी से कम होना चाहिए। फिर आप नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको दो डिक्लेरेशन भी दिया जाता है। पहले तो आपको यहाँ पर यह बताया गया है कि आपने असाइनमेंट का जो हार्ड कॉपी है वो स्टडी सेंटर पर सबमिट नहीं किया है, नहीं किया है तो इसको टिक करेंगे। और फिर यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आपने जो असाइनमेंट है वो अपने हाथ से लिखा है। अगर आपने असाइनमेंट अपने खुद के हाथों से लिखा है तो इसको आप टिक करेंगे और सभी डिटेल को डालने के बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे, आपका असाइनमेंट सबमिट हो जाएगा। बाकी आपका असाइनमेंट ऑनलाइन जमा होगा या फिर ऑफलाइन, वो आप इस वाले पोस्ट पर आकर के चेक कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। और अगला जो अपडेट आया उसके अकॉर्डिंग अगर आपने सैंतीसवां कॉन्वोकेशन के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं करवाया था तो ये जो IGNOU का वेबसाइट है जिसका नाम है IGNOU डिग्री मैनेजमेंट सिस्टम, यहाँ से अभी भी आप सैंतीसवां कॉन्वोकेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। यानी कि सैंतीसवां कॉन्वोकेशन का जो रजिस्ट्रेशन फीस है वो आप सबमिट कर सकते हैं। और उसके बाद जो आपका डिग्री है, डिप्लोमा है या फिर सर्टिफिकेट है, ये बाय पोस्ट आपके घर पर भेज दिया जाएगा। अगर घर पर नहीं आता है तो आपका जो भी रीजनल सेंटर है, रीजनल सेंटर से भी आप जा करके ले सकते हैं, लेकिन उसके लिए सबसे पहले जो निर्धारित फीस है वो आपको इस वाले वेबसाइट के माध्यम से सबमिट करना होगा। इसके अलावा अगर आपका सैंतीसवां कॉन्वोकेशन के अलावा बीसवां कॉन्वोकेशन से सैंतीसवां कॉन्वोकेशन के बीच में डिग्री पूरा किया है, जो कि यहाँ पर भी मेंशन किया गया सभी एग्जाम का सेशन, तो इनमें से कोई भी है और आपको डिग्री डिप्लोमा सर्टिफिकेट नहीं मिला है तो यहाँ से आप सभी का फीस सबमिट कर सकते हैं। उसके बाद जो आपका डिग्री डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट है वो आपको दे दिया जाएगा। और अगला जो अपडेट आया उसके अकॉर्डिंग IGNOU ने जनवरी दो 2024 एडमिशन का लास्ट डेट एक बार फिर से एक्सटेंड कर दिया है। अगर IGNOU के किसी भी ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं, जैसे कि कोई भी yearly based bachelor degree, master degree, diploma program, तो आप उसमें 31 मार्च 2024 तक एडमिशन ले सकते हैं। और जो छह महीने का सर्टिफिकेट का कोर्स है, जैसे कि C L I S, C D M, इसका एडमिशन बंद कर दिया गया है। और, और जो सेमेस्टर बेस्ड प्रोग्राम है, जैसे कि B C A, M C A, M B A, इसका भी एडमिशन बंद हो चुका है। और जो मेरिट बेस्ड प्रोग्राम है उसका भी एडमिशन बंद हो चुका है। ओनली ईयरली बेस्ड प्रोग्राम में आप 31 मार्च तक एडमिशन ले सकते हैं। ओडीएल प्रोग्राम और ऑनलाइन प्रोग्राम दोनों के लिए जो लास्ट डेट है वो 31 मार्च तक एक्सटेंड किया गया है, ओनली ईयरली बेस्ड प्रोग्राम के लिए। और IGNOU के जो भी पुराने स्टूडेंट है उनके लिए IGNOU ने जनवरी 2024 सेशन का जो री रजिस्ट्रेशन का लास्ट डेट है इसको भी एक बार फिर से एक्सटेंड कर दिया है, यानी कि पांचवी बार। और इसमें भी आप 31 मार्च तक रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं नेक्स्ट ईयर के लिए या फिर नेक्स्ट सेमेस्टर के लिए। लेकिन इसमें आपका जो लेट फीस है पहले दो सौ रुपए था, इसको अब और बढ़ा दिया गया है, अब आपको पांच सौ रुपए लेट फीस देना होगा। अगर आप एलिजिबल है तो करवा लीजिए, अगर नहीं करवाते हैं तो ऐसे में आपका पूरा छह महीना खराब हो जाएगा। और अगला जो अपडेट आया है उसके अकॉर्डिंग IGNOU ने जून 2024 एग्जाम के लिए जो आपका प्रोजेक्ट है, डेसिटेशन है, फील्ड वर्क है, इंटर्नशिप है, ये सबमिट करने के लिए जो लिंक है वो जारी कर दिया है। यहाँ से आप 31 मई 2024 तक जो अपना प्रोजेक्ट रिपोर्ट है ऑनलाइन सबमिट कर सकते हैं पीडीएफ फॉर्मेट में। और अगला जो अपडेट आया उसके अकॉर्डिंग IGNOU ने दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन के रिजल्ट का एक नया अपडेट 21 मार्च 2024 के डेट में पब्लिक कर दिया और साथ ही में एक अपडेट 20 मार्च के डेट में भी आया था। तो अगर आपका एग्जाम का रिजल्ट पेंडिंग है तो उसको आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि जो आपका रिजल्ट है उसको डिक्लेयर किया गया है या फिर नहीं। और साथ ही में अगर आपने पेपर रीचेकिंग के लिए अप्लाई किया था तो उसका भी एक नया अपडेट आया है 20 मार्च के डेट में, यानी कि 20 मार्च तक रिजल्ट अपडेट हुआ है लेकिन उसको पब्लिक आज किया गया है। तो यहाँ से आप पेपर रीचेकिंग का भी रिजल्ट देख सकते हैं। और अगर आपको भी ऐसा लगता है कि आपका पेपर ठीक से चेक नहीं हुआ है या फिर आप अपने नंबर से सेटिस्फाई नहीं है तो ऐसे में आप री इवेल्युएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि आंसर शीट रीचेकिंग के लिए, या फिर आप ये देखना चाहते हैं कि आपको कौन से क्वेश्चन में कितना नंबर दिया गया है, नंबर को किस तरीके से काउंट किया गया है, यानी कि आंसर शीट का स्कैन कॉपी मंगवा करके देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई आपको इस वाले पेज से करना होगा, लिंक मैंने नीचे दे रखा है। अगर आप री इवेल्युएशन के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको पर सब्जेक्ट का सात सौ पचास रुपए का पेमेंट करना होगा। और अगर आप कॉपी ऑफ आंसर स्क्रिप्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो ऐसे में आपको पर सब्जेक्ट का सौ रुपए का पेमेंट करना होगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। साथ ही साथ आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।